How to add the hexa file in the Proteus. तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि हेक्सा फाइल को आप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं और कैसे उसे आपको फिर proteus के अंदर आपको उसे ऐड करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हेक्सा फाइल को ऐड कहाँ पे किया जाता है। जैसे कि आपके पास कोई भी एक्सटर्नल सेंसर हो सकता है, आर्डिनो का हो सकता है, या कोई भी आपने सेंसर यूज़ कर रहे हैं ब्लूटूथ के लिए, या वाइब्रेशन सेंसर आप यूज़ कर रहे हैं, अल्ट्रा वोल्टिक सेंसर यूज़ कर रहे हैं, हार्ट बीट का सेंसर यूज़ कर रहे हैं, तो इन सब के अंदर आपको एक हेक्सा फाइल को ऐड करने के लिए एक ऑप्शन दिखेगी। अब इसके ऊपर अगर आप डबल क्लिक करते हैं, डबल क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टीज़ दिखेंगी एडिट कंपोनेंट्स के अंदर। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि Program File को ऐड करने की ऑप्शन है। ये Program File का पाथ ऐड करना होता है। अब Program File का जो पाथ है वो हर एक के कंप्यूटर के लिए अलग होगा। जहाँ पे वो फाइल क्रिएट हुई है, वो कहाँ पे पड़ी हुई है, वो पाथ इसे हमें बताना पड़ेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको सबसे पहले इसे क्रिएट कैसे करना है। ये तो मैंने आपको बता दिया कि आपको इसे पेस्ट कहाँ पे करना है उस पाथ को कॉपी करने के बाद। अब मैं बताता हूँ कि उसे आपको क्रिएट कैसे करना है। तो इसे क्रिएट करने के लिए हमें सबसे पहले आर्डिनो पे आना पड़ेगा। आर्डिनो के अंदर हम इसे क्रिएट करेंगे इस फाइल को, और इसका जो पाथ होगा उस पाथ को हम कॉपी करने के बाद जाके पेस्ट करेंगे proteus के अंदर। अब आपको इसे करने के लिए सबसे पहले आपको एक बेसिक सी चेंजिंग करनी होगी सेटिंग में। आप फाइल में आइए, फाइल में आके आपको प्रेफरेंसेस के अंदर जाना है। इसे ज़रा गौर से देखिएगा। प्रेफरेंसेस के अंदर जाने के बाद आपके पास ये विंडो ओपन हो जाएगी। अब इस विंडो में आप देख सकते हैं कि मेरे पास ऑप्शन आ रही है show the output during. Okay, तो यहाँ पे कंपाइलेशन है एंड अपलोड है। अगर तो आप अपलोड करना चाह रहे हैं, आपने इसे आर्डिनो के अंदर अपलोड करना है या बर्न करना है अपने कोड को, then इसके ऊपर आप टिक मार्क करेंगे। अगर आपने नहीं करना then आप सिर्फ कंपाइलेशन के ऊपर ही रहने दीजिए कि सिर्फ आपको कंपाइल करना है इसे। ओके, तो ये अनटिक होगा और बाय डिफ़ॉल्ट अपलोड के ऊपर टिक लगा हुआ होता है, तो आप इसे अनटिक कर दें और इसके ऊपर टिक कर दें, और इसके बाद आप सेटिंग बाकी कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, ओके कर दें। अब ओके होने के बाद हमें क्या करना है, टूल्स में आना है। टूल्स में आने के बाद मेरे पास बोर्ड होगा। अब यहाँ पे मुझे बोर्ड को चूज़ करना है। सबसे पहले मेरे पास आर्डिनो यूनो है इस टाइम, तो मुझे यहाँ पे आर्डिनो यूनो को चूज़ करना है। अब आर्डिनो यूनो मैंने चूज़ कर लिया। इसके बाद मैं कोई भी एग्जाम्पल ओपन कर लेता हूँ, ब्लिंक की एग्जाम्पल ओपन कर लेते हैं। तो ये ब्लिंक का कोड है एक, यहाँ पे मैंने उसे कॉपी कर लिया। यहाँ से जब एग्जाम्पल ओपन हुई थी तो मैंने वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दिया इसी फाइल के अंदर। अब इसके बाद मुझे इसे क्या करना है, कंपाइल करना है। अब कंपाइल करने के लिए आपको क्या करना है, तो आप यहाँ पे Verify के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है कंपाइलेशन स्टार्ट हो जाएगी। अब कंपाइल जैसे ही हो जाएगा तो आप थोड़ा सा इससे ऊपर कर लें ताकि आपको कम्प्लीटली दिखे। तो आप ये देखिएगा कि सबसे लास्ट के अंदर ये जो लिखा हुआ है ना बाइनरी स्केच साइज, इसके ऊपर जो लाइन है ये सी यूज़र एंड ये कंप्लीट जो पाथ है, आप इसके आखिर में देखें डॉट हेक्सा फाइल, तो ये डॉट हेक्सा फाइल यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। अब मैं इसे यहाँ से करूँगा कॉपी।
तो ये हमने दूसरा स्टेप कंप्लीट कर लिया। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको बताया था कि उसे पेस्ट कहाँ पे करना है। अब सेकंड स्टेप में मैंने आपको बता दिया कि आप इसे हेक्सा फाइल को क्रिएट कैसे करेंगे। तो ये आपकी हेक्सा फाइल क्रिएट हो चुकी है इस लोकेशन के ऊपर। आपके कंप्यूटर की लोकेशन अलग होगी। अब इसे मैं जाऊंगा पेस्ट करूंगा proteus के अंदर जाके। अब हम आ गए अपने थर्ड स्टेप के ऊपर। अब इस थर्ड स्टेप के अंदर आपको ये करना है कि आपको अगेन कंपोनेंट की एडिट कंपोनेंट्स की फोल्डर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको Program File के अंदर यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है इस पाथ को। पेस्ट कर देने के बाद आप इसे ओके कर देंगे। तो अब ये पाथ जो है वो पेस्ट हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसे रन करके दिखाता हूँ कि ये पाथ असल में हुआ है या ये प्रॉपर वे में काम कर रहा है या नहीं कर रहा। आर्डिनो के अंदर आके सिर्फ एक चीज़ मुझे कंफर्म करनी है, वो ये कि कौन सी पिन के साथ एलईडी को कनेक्ट करना है। तो ये LED 30 number pin के साथ मेंशन है और उसी के लिए इसने हेक्सा फाइल जनरेट किया। अब proteus के अंदर मुझे एक एलईडी लेके आनी है, तो यहाँ से मैं थोड़ी सी कलर्ड एलईडी लूँगा। यहाँ पे मैं एलईडी ले रहा हूँ ब्लू कलर की, ओके कर दूंगा। इस एलईडी को मैं यहाँ पे कनेक्ट करूँगा। इसे मुझे 13 नंबर पिन के साथ कनेक्ट करना है और कनेक्ट करने के बाद मुझे इसे ग्राउंड कर देना है। यहाँ से मैं इसे ग्राउंड करूँगा सेकंड साइड के ऊपर, ठीक है। उसके बाद मैं इसे रन करूँगा। तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो कोड हमने डाला था वो प्रॉपर वे में काम कर रहा है। तो इस तरीके से आप हेक्सा फाइल को क्रिएट भी कर सकते हैं और क्रिएट करने के बाद आप उसे पेस्ट कर सकते हैं अपने proteus के अंदर। तो आपको समझ तो आ चुकी होगी और इस क्वेश्चन का आंसर भी मिल चुका होगा कि how to add the hexa file in the Proteus. तो तमाम के तमाम वर्जन्स में हेक्सा फाइल को ऐड करने का सबसे आसान तरीका यही है। इसके अलावा एक और तरीका है, लेकिन सबसे आसान तरीका यही है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो schematic world channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को फर्दर देखने के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई आपसे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है आपको उससे रिलेटेड कोई वीडियो क्रिएट करूं, then आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं। तो मिलते हैं आपके अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। उस वक्त तक सीखते रहिए और सिखाते रहिए।